आप देख रहे हैं 24 सुनो इंडिया बाजार में बढ़ते पेट्रॉल डीजल की कीमत की वज़े से इलेक्ट्रिक टू वीलर्स की डिमांड तेजी से बढ़ती जा रही है ऐसे में रिवल्ट मोटर्स की इलेक्ट्रिक बाइक RV400 और RV300 को लेकर लोगों में कुछ ज्यादा ही क्रेज दिखाई दे रहा है आपको बता दें कि हर बार इस बाइक की बुकिंग ओपन होते ही ये कुछ घंटों में बंद हो जाती है 18 जून को इस बाइक की दोबारा बुकिंग शुरू हुई थी और बस दो घंटे में कमपनी ने इसकी बुकिंग बंद कर दी कमपनी का क्याना है कि दो घंटे में ही 50 करोड रुपे की बाइक की बुकिंग हुई है मोटर्स ने साल 2019 में अपनी दो इलेक्ट्रिक बाइक RV300 और RV400 को लौंच किया था इस कमपनी की शुरुआत माइक्रो मेक्स के फाउंडर राहुल शर्मा न की थी आईए जाए लेकिन उससे पहले आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो कर लीजे और बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे साथ ही वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट जरूर करिए तो चलिए आपको बताते हैं इस बाइक की खासियात रिवल्ट मोटर्स की इलेक्ट्रिक बाइक RV400 और RV300 को लोगों ने बेहत पसंद किया है हर बार इस बाइक की बुकिंग ओपन होते ही ये कुछ घंटों में बंद हो जाती है आप अंदाजा लगाईए कि 18 जून को इस बाइक की दुबारा से बुकिंग शुरू हुई थी और कमपनी ने इतनी ही देर में 50,000 बाइक की बुकिंग कर ले कमपनी का कहना है कि रिवाल्ट RV400 इलेक्ट्रिक बाइक की ज़्यादा बुकिंग इसलिए हुई है क्योंकि सरकार के 25 सेकिंड सबसिडी के बाद इसकी कीमत काफी कम हो गई है फेहम सेकिंड सबसिडी में हुए संशूदन के बाद इस बाइक को दिल्ली के ग्राहक एक लाख दुपे से भी कम में खरीद सकते हैं साथी कमपनी का ये भी कहना है कि वो अपने डिस्ट्रिबूटर सर्विस को भारत के 35 शेहरों में बढ़ाने में कामयाब हो गई है विवॉल्ट मोटर सेने बताया है कि भारत के कई शेहरों में इस इलेक्टरिक बाइक की काफी डिमांड है कंपनी ने कहा है कि दिल्ली, मुंबई, पूरे, चेंडरी, एहमनवाद और हैदराबाद समयत 6 शेहरों में इस बाइक की काफी डिमांड देखने को मिली है और लोग इसको बुक करने के लिए काफी दिनों से इंतिजार कर रहे थे फैम सेकिंड की सबसेडी के बाद इस बाइक कीमत में भाली कटोती हुई है इसके बाद इस RV 400 बाइक कीमत एक लाग रुबे से कम की हो गई है दिल्ली में इस बाइक को और ज़्यादा डिसकाउंट के साथ खरीजा जा सकता है दिल्ली सरकार की EV पॉलसी दोरा दिया रहे डिसकाउंट का भी लाव लिया जा सकता है जिसमें आपको 16,200 रुबे का एडिशनल बेनिफिट मिलेगा दिल्ली सरकार दोरा दिया जा रहे लाब और फैम सेकिंड की सबसरी के लाब के बाद ये और सस्ती हो गई है ऐसे में अगर आप भी इस बाइक को खड़ी दना चाहते हैं तो बुकिंग के लिए तयार बैठे हैं वरना ये मौका आपके हाथ नहीं आएगा दिल्ली सरकार दोरा दिया जा रहे लाब और फैम सेकिंड की सबसरी के बाद इसे मातर 90,799 रुपे में खड़ी दा सकता है इन दोनों डिसकाउंट को जोड़ा जाए तो आप इसमें कुल 28,200 रुपे की छूट पा सकते हैं अब आपको रिवोल्ड एलेक्ट्रिक बाइक की खासियत भी बता देते हैं रिवोल्ड आर्वी 400 एलेक्ट्रिक बाइक में 3 किलोवार्ट की मोटर दी गई है इसके लाबा 3.24 किलोवार्ट लीथियम आयन बैटरी दी गई है एक बार फुल चार्ज करने में ये बाइक 156 किलोमीटर तक चल सकती है आर्वी 400 की टोप स्पीड 85 किलोमीटर है आर्वी 400 की बाइक के साथ मिलने वाले चार्जिंग केबल से इसे आप घर पर भी चार्ज कर सकते हैं इसमें 240 mm फ्रेंट डिस्क और 240 mm रियर डिस्क के साथ डूल डिस्क सेटप मिलता है इसमें CBS के साथ साथ RBS भी दिया गया है इस बाइक में ECO, Normal और Sport के नाम से तीन राइटिंग मोट दिया गए है इन मोट में ये एलेक्ट्रिक बाइक 45, 65 और 45 किलोमेटर पते घंटा की टॉप स्पीड पकड़ सकती है इन मोट में लेक्ट्रिक मोटर साइकल की रिया हैं जो 180 किलोमेटर, 110 किलोमेटर और 80 किलोमेटर निकलती है कंपनी ने इन बाइक को यूनिक पेविंट प्लान के साथ बाजार मुतारा है वीवड आर्वी 300 के लिए आपको हर महिने 2999 रुपए देने होंगे वहीं रिवड आर्वी 400 की शुरुआती मॉडल के लिए हर महिने 3499 और टॉप मॉडल के लिए 3999 रुपए देने होंगे अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें और हाँ आप इन सोचल मीडिया एकाउंट्स पर हमें फॉलो भी कर सकते हैं आप देख रहे हैं 24 सुनो इंडिया